हलचल रोज़मर्रा के जीवन का एक बड़ा हिस्सा है और इस बात की समझ हमें बचपन में ही आ गई थी। बच्चों को हिलने वाली चीज़ें देखना पसंद होता है। हम निरंतर अनेक वस्तुओं को हिलाते रहते हैं। जैसे हम हाथ से गेंद फेंकते हैं या फिर पाँव से गेंद को लात मारते हुए एक जगह से दूसरी जगह पर पहुँचा देते हैं तो एक जगह से दूसरी जगह जाने वाली कोई भी वस्तु गतिमान होती है। रोज़मर्रा के जीवन में गतिमानता कहाँ दिखाई देती है? हम जहाँ जहाँ जाते हैं वहाँ वहाँ हलचल दिखाई पड़ती है। रास्ते में दौड़ने वाली व्यक्ति, गुजरने वाली मोटर कार, हवा में उछलती हुई गेंद या फिर रास्ते में उछलकर दूसरी ओर जाने वाली गेंद, गतिमानता के ऐसे अनेक उदाहरण हैं। स्पष्टता से न दिखने वाली हलचल अर्थात पैरों के नीचे ज़मीन में होने वाली हलचल। ये धातु की पट्टी अनेक अणुओं से बनी हुई है। वैसे तो अणु बड़े ही सूक्ष्म होते हैं, लेकिन वे हमेशा गतिमान रहते हैं। कम से कम वे कंपित होते ही रहते हैं। पृथ्वी के पृष्ठभाग पर महाद्वीप भी धीरे धीरे सरकते रहते हैं। साल में लगभग एकाध सेंटीमीटर सरकते हैं। दूरस्थ उपग्रह ही उसे जान सकते हैं या नाप सकते हैं। दूसरी ओर अनेक वस्तुएँ इतनी तेज गति से हिलती हैं कि उनकी यह हलचल देखना भी कठिन होता है। जैसे साइकिल के घूमने वाले पहिए या गिटार के तारों के कंपन। बताइए इस संसार में सबसे गतिमान वस्तु कौन सी है? रोशनी या प्रकाश यह सबसे गतिमान होता है। यह सूरज से केवल आठ मिनटों में पृथ्वी तक पहुँचता है। अगर गति ना हो तो कोई भी घटना घटित न होगी। वस्तुएँ अनेक प्रकार से गतिमान हो सकती हैं। अगर हम गेंद ऊपर फेंकेंगे तो वो सीधे नीचे ही आती है। गेंद सरल रेखा में गतिमान होती है। अगर हम गेंद अपने से दूर धकेलें तो वह वक्र या घुमावदार रेखा में जा सकती है। वस्तुएँ गोलाकार गति से भी हिलती हैं। मेले में जो झूले होते हैं, उनमें लगे घोड़े गोलाकार घूमते हैं। गोल अनेक वक्र रेखाओं से बनता है। वस्तुएँ आगे पीछे हो सकती हैं, जैसे पुरानी घड़ी का लंबक।
सोचिए, हम गति शब्द की व्याख्या तथा विवेचन कैसे कर सकते हैं? किसी वस्तु के स्थान और दिशा में हुआ परिवर्तन ही गति कहलाता है। जब कोई वस्तु अपना स्थान बदलती है, तब वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाती है। अगर यह गति एक ही सरल रेखा में हो तो उसे रेखीय गति कहते हैं। पटरी पर चलने वाली रेलगाड़ी, बारिश में गिरने वाली बूंदें, ज़मीन पर लुढ़कती हुई गेंद, ये सारे रेखीय गति के उदाहरण हैं। रेखीय गति अर्थात किसी वस्तु की दिशा न बदलते हुए एक ही सरल रेखा में हुई हलचल। स्थानांतरण कहलाता है। कोई वस्तु कितनी ज़ोर से, गति से अथवा धीरे से जा रही है, इसे चाल से नापा जाता है। बंदूक से गोली अति तीव्र गति से जाती है। घोंघे को अपनी गति से अंतर पार करने में बहुत देर लगती है। वही अंतर घुड़दौड़ वाले घोड़े के लिए काटना बड़ा आसान रहता है। वस्तु जिस दिशा में जाती है, वह दिशा महत्वपूर्ण नहीं है। राजेश और माधव अलग अलग दिशाओं से चलते हों, फिर भी वे एक ही चाल से आगे जाते हैं। गति यह हमेशा दिए हुए समय में वस्तु कितनी आगे की ओर बढ़ती है, इससे नापते हैं। चाल मिलीमीटर प्रति सेकंड या मीटर प्रति सेकंड या किलोमीटर प्रति सेकंड या प्रति घंटा हो सकती है। चाल बराबर अंतर छेद समय। गति अपने आप निर्माण नहीं होती है। गति के लिए बल आवश्यक होता है। मानव और प्राणियों में स्नायु बल इसका कारण होते हैं। वही दूसरी ओर यंत्र को काम करने के लिए ईंधन की आवश्यकता होती है। उपक्रम, गेंद की चाल। ये गेंद लॉन्चर में रबर बैंड को पेंसिल के साथ जोड़ा होता है। जब रबर बैंड के खींचाव को छोड़ा जाता है, तब वो गेंद को आगे की ओर ढकेलता है। जितना अधिक खिंचाव, उतना अधिक बल। समय नापने के लिए आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्टॉप वॉच का प्रयोग करेंगे। गेंद गतिमान रहते समय जब वो पहली पीली रेखा पार करेगा, तब हम स्टॉप वॉच शुरू करेंगे। जब वो दूसरी पीली रेखा पार हो जाएगी, तब हम स्टॉप वॉच बंद करेंगे। दो रेखाओं में अंतर दो मीटर है। यदि गेंद को यह अंतर पार करने के लिए दो सेकंड लगते हैं, तब हम ऐसे कह सकते हैं कि गेंद की गति एक मीटर प्रति सेकंड है। यदि हम यह गेंद अधिक ताकत या बल से धकेलेंगे तो क्या होगा? गेंद उतना ही अंतर काटेगी, लेकिन कम समय में। अब गेंद को यह अंतर पार करने में एक सेकंड लगा है। हम ऐसे कह सकते हैं कि गेंद की गति दो मीटर प्रति सेकंड है। आप भी गेंद को फेंकने के लिए बल का प्रमाण कम ज़्यादा कीजिए और आपके मोबाइल फ़ोन के स्टॉप वॉच का उपयोग करते हुए गति नापिए।
महामार्ग पर मोटरों की गति नापने के लिए पुलिस वाले स्पीड गन का उपयोग करते हैं। गति की मर्यादा का उल्लंघन करने वाले वाहक चालकों से जुर्माना लिया जाता है। तेज गति से वाहन चलाना सुरक्षित नहीं होता है। यह स्पीड गन का उपयोग क्रिकेट और टेनिस जैसे खेलों में गेंद कितनी गति से फेंकी गई है, इसे नापने के लिए भी होता है। नैक रेशीय गति, गैर रेखीय गति। राजू ने बैट से छक्का लगाया। क्या गेंद की गति रेखीय है? वो सरल रेखा में क्यों नहीं जाती है? उसका प्रक्षेप पथ वक्र है। इस गति को नैकरेशीय या गैर रेखीय गति कहते हैं। नैकरेशीय गति सरल मार्ग से न जाने वाली वस्तु की गति दर्शाती है। क्या आप अपने आसपास इस प्रकार की गति का उदाहरण खोज सकते हैं? सारांश, गति सर्वत्र है। आज हमने नैकरेशीय गति आदि विविध प्रकार के गतियों की जानकारी ली। विविध उपक्रमों द्वारा गति को किस प्रकार नापा जाता है, यह भी हमने जाना। गति की व्याख्या और गति के प्रकारों के उदाहरण के साथ व्याख्या का एक टेबल बनाइए।